नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे हम ring pay later ऐप के बारे में। आपको बता दूं, ring pay later में आप Bank transfer कर सकते हैं जो भी आपका अमाउंट है उसके बारे में। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं, Step By Step आपको दिखाता हूं कि कैसे आप ring pay later में जो लिमिट मिली है आपको Bank transfer कर सकते हैं। अभी शायद ये है कि आप अपने पर्सनल अकाउंट में ही कर सकते हैं और उसके जो चार्जेस है उसके बारे में बात करते हैं और आपको ट्रांसफर कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। चार्जेस को जो उसमें चार्जेस लग रहे हैं जो आप ट्रांसफर करेंगे उसको मद्देनजर रखते हुए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप, आपको लगता है कि आपको वो चार्जेस के साथ यूज करना है तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आपकी इच्छा है। बाकी प्रोसेस क्या है वो जान लीजिए, क्योंकि हो सकता है कभी आपको ज़रूरत पड़ जाए।
तो दोस्तों आपको आना है मोर वाले सेक्शन पर, जो आपका ये होम पेज है ring pay later का। क्रेडिट लिमिट मुझे यहाँ पर सात हज़ार छः सौ चवालीस मिला हुआ है और वहाँ पर जो नीचे ऑप्शन आप देख रहे होंगे होम ट्रांजैक्शन स्कैन का इसमें दिख रहा है आपको रिवार्ड और उसके बगल में मोर, वहीं पे Bank transfer का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। उसके बाद उस पर जैसे ही Bank transfer पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर लिखा मिल जाएगा कि अभी ये बैंक का जो ट्रांसफ़र है वो ओन अकाउंट यानी कि आप ही के नाम से, जिस नाम से ring pay later ऐप है उसी नाम से ही ट्रांसफ़र हो पाएगा। तो यहाँ I F S C code, account number और अकाउंट होल्डर का नाम और बैंक टाई अप यानी कि अकाउंट टाई अप क्या है, सेविंग है, करंट है, वो आपको डाल देना है। उसके बाद जैसे ही आप उसको कंटिन्यू करेंगे बैंक आपका उठा लेगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपको अमाउंट, जितनी भी क्रेडिट लिमिट मिली है उसमें से जितना भी आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है या भेजना है बैंक में वो यहाँ पर टाइप कर दीजिए। दस परसेंट चार्ज आपका अप्लीकेबल होगा इस ट्रांजेक्शन पर। तो मैंने फिफ्टी रुपीज़ किया था आपको समझाने के लिए। आपको जो चार्जेस है दस परसेंट लगेगा तो उसको मद्देनज़र रखते हुए यूज़ करना है। अगर आपको लगता है कि आप फिर भी यूज करेंगे तो ये आपका डिसीजन होगा और आप यूज़ कर भी सकते हैं, कभी काम आ सकता है। उसके बाद ट्रांजैक्शन पिन आपको डाल देना है। उसके बाद जैसे ही डाल देंगे कुछ देर तक ये प्रोसेस में चला जाएगा। तो मैं आपको कह रहा था कि आप यूज़ कर सकते हैं। आपको ये डिसीजन लेना है कि जो चार्जेस लग रहे हैं उसके मुकाबले आप जिस काम के लिए यूज़ कर रहे हैं वो ज़्यादा आपके लिए मायने रखता है, तो मेरे हिसाब से उस टाइम पे आपको यूज़ करना होगा, क्योंकि चार्जेस जो हैं वो दस परसेंट मेरे हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा है। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हैं, ये मेरा पर्सनल विचार है कि दस परसेंट ज़्यादा है। उसके बाद जैसे ही कंटिन्यू करेंगे आप देखेंगे वहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है और पेमेंट डन करके आ जाएगा। तो मैंने फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट डन किया था, यानी कि ट्रांसफ़र किया था बैंक में। उसके बाद जैसे ही मैंने पूरा सक्सेसफुल हो गया था, उसके बाद मैंने देखा वहाँ पे जो क्रेडिट लिमिट है उसमें से उतने रुपीज़ आपके जो हैं वो कम हो जाएंगे और वो आपका चला जाएगा करंट स्पेंड में, यानी कि आपने स्पेंड कर दिया है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि जो चार्जेस है वो कहाँ पर शो होंगे।
तो आप जैसे ही पे अर्ली करेंगे या फिर बिल जनरेट होने तक का वेट करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही पे अर्ली यानी कि पहले ही आप पेमेंट करना चाहते हैं उस पर करेंगे क्लिक, तो देखिए पचास रुपये पे दस परसेंट के हिसाब से पाँच रुपये लग करके पचपन रुपये यहाँ पे आ गया है। और रीपेमेंट चार्जेस जो लगने हैं वो तो यहाँ पर नीचे आपको देख ही रहे होंगे, जो भी प्लेटफॉर्म मैं यूज़ करूँगा इनमें से वहाँ पर तो लग ही रहा है, लेकिन दस परसेंट चार्ज उस ट्रांजेक्शन पे क्योंकि था इस वजह से पचपन रुपये हो गया। वहीं पर आई बटन है तो उसको भी दबाएंगे तो यहाँ पे डिटेलिंग में आ जाता है टोटल स्पेंड पचास और ट्रांजैक्शन फीस आपको यहाँ दिख रहा होगा जो पाँच रुपये लगा दिया गया है दस परसेंट के हिसाब से। तो आपको समझ आ गया होगा कि Bank transfer कैसे करना है। अब चार्जेस उस पर दस परसेंट है। अब ये आपका डिसीजन है कि आपको यूज़ करना है या नहीं, ये आप पर डिपेंड करता है। बाकी आपको कभी काम आएगा तो आपका ये प्रोसेस समझ लेना चाहिए।
तो आपने देखा कैसे ring pay later में आपको ट्रांसफर करना है। आपका जो लिमिट वहां पे मिला है वो बैंक में चला जाएगा, लेकिन कुछ चार्जेस के साथ जो मैंने अभी आपको बताया। इस वीडियो में इतना ही। कुछ मुझसे रह गया हो तो कमेंट करिए, मुझे भी पता चले, लोगों को भी पता चले। और आपने पहले ट्रांसफर किया है या और कोई एक्सपीरियंस है आपको ring pay later को लेकर के, तो कमेंट कर सकते हैं ताकि उस पर मैं वीडियो बना सकूं, आप तक पहुंचा सकूं। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।